दोस्तो खादिश रुक्षा को लेकर सरकार की और से एक बहुत बड़ी नियुज निकल करके सामने आ रही है आपको पता होना चाहिए कि दो महिने पहले जो खादिश रुक्षा के फोरम ओनलाइन किये गए थे लेकिन अभी तक उनकी जो स्कूरूटनी है वो प्रारंब नहीं होई थी लेकिन दोस्तो अब सरकार ने निरने लिया है कि आगले सपता से यानि साथ ही दिनों के बाद में इनकी जो स्कूरूटनी है वो प्रारंब हो जाएगी और दोस्तो जल्दी ही जो पात्र लोगों होंगे उनको है जो यहां पर अनाज मिलना शुरू हो जाएगा तो जो सभी के लिए एक बहुत ही बड़ी खुशकवरी है कि अगले सबता है से जो इनकी स्कूरिटनी शुरू हो जाएगी और फॉर्म है जो एपरू होने यहां पर शुरू हो जाएगे और जल्दी ही पात्र लोगों को है जो अनाज मिलना भी प्रारंब हो जाएगा दोस्तों इस समाचार पत्र की माने तो अगले सबता से यह सुरू काम हो जाएगा तो दोस्तों यहां पर मैं आपको एक और बात बता देना चाहता हूँ कि पिछले वीडियो में मैंने एक बात बताई थी आपको कि 64 लाख लोगों का जो खादे सुरुक्षा के अंदर से नाम हटा दिया गया है यानि ये वो लोग थे जो सरकारी कर्मचारी थे और यहां पर खादे सुरुक्षा का जो आनाज है वो प्राप्ट कर रहे थे या ऐसे लोग हैं जो कि आनाज लेने के लिए यहां पर आ नहीं रहे थे तो उनका नाम है जो खादे सुरुक्षा से हटा दिया गया है सरकार निगोशना की थी कि 10 लाख लोगों को है जो खादेश रुक्षा के अंदर यहां पर बाग दिया जाएगा लेकिन अब यहां पर एक खुशकबरी की बात ओर है कि अधिक से अधिक लोगों को यानि 20 लाख जो फोरम यहां पर बरे गए हैं तो उन सभी को यहां पर हो सक अगले सपता है से यह फोरम है जो एपरू होने ही आपर शुरू हो जाएंगे और सभी को अनाज मिलना जो शुरू हो जाएगा तो दोस्तों यह सभी के लिए बहुत ही बड़ी गुड नियूज है तो उमीद गरता हूँ दोस्तों कि आपको यह वीडियो पसंद आया हो वी हैंदी